पाकिस्तान मे एक ऐसा अनूख का शक्स पाए जाता है जो च्विस घंटे काम करता है 나 शॉबीस घंटे काम करते है जह लगार और च्वराइब सुन लूख उपाद करते हैं है इससे आप जानें आप जाब सो तो कहते ही बάλएे सोन弃 पिली रखते है व्या आक बढंए और वह द्रेश इस नहीं परणा को पहले वो केते हैं कि सवाज़र साब से मैं ने पूछा कि आप कितने घंटे काम करते हैं उन्होंने कहें 26 गंटे उसके बात फिर मैंने के पूछा कि निये ये दिन में तो 24 गंटे होते हैं नार्मल इंसाम के तो आप 26 गंटे किस तरह काम करते हैं तो उसने कहा हैं 24 गंटे इंपर बले दो गंटे मैंने सोने के लिए रखे हुए ये इसको कुछ आप लोग पुद ही एकस्प्लेंड करनें ये मेरे समझ से तो बाहर है बारह ये इस कि नवाश्रीफ साहब के सपीच राइटर भी रहे हैं ये लिखते हैं ये उनकी बड़े जना तगड़े सियासी शक्सियत है तगड़े दूमली के बने ये तगड़े और पढ़े लिखे बंदे का हाल है वो इस जनरेशन को इस जनरेशन को ये समझा रहा है कि 30 गंटे काम करता है जिसमें से 2 गंटे वो सोता है ये एक अबनार्मल इनसानों वाली बाते हैं ये किसी और हिरा में तो शायद चलते होंगे इस किसम की बाते हैं जब लोग आपके सामने जो बैठे हुए थे वो जहल थे जिनको नहीं पता था कि आप क्या कह रहे हैं मगर जिस जनरेशन से आप इस वक्त मुखाते हैं वो जानता है कि दिन के कितने घंटे होते हैं ये सुई की जो मिंट और सेकंड और जो गंटे हैं वो उनसे बाकिफ हैं ची तरह से और वो आपकी जहनियत से भी बाकिफ हैं कि किस तरह के कुंद जहन लोग मुसलिम ली गनून मे बैठे हुए हैं जिन्होंने मुल्क का बिड़ा घर किया जिनको ये नहीं पता कि दिन में 24 गंटे होते हैं ये 26 गंटे हैं जिनको ये नहीं पता वो कहते हैं 26 गंटे हम काम करते हैं फिर दो गंटे हम सोते हैं ये तो 18 गंटे हो गए ना 26 गंटे काम करता है और दो गंटे तो उसने अराम के लिए रहा हुए यह क्या वहियात बाते हैं यह किस किसम्पी बाते हैं